हर सपने को अपनी निगाहों में रखो, हर मंजिल को अपनी बाहों में रखो, हर जीत आपकी है मेरे दोस्त, बस अपने लक्ष्य को अपनी निगाहों में रखो। तो एनर्जी बूस्टर आपका अपना channel quiz of the day with AJ में आपका स्वागत है। और आज की इस वीडियो में मैं लेकर के आया हूँ HPCL Rajasthan refinery limited के क्वेश्चन पैटर्न पे आधारित प्रैक्टिस सेट का पार्ट फाइव और पार्ट फोर तक मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। अगर आपसे एक भी वीडियो मिस हो गया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं Playlist का एक लिंक डाल दिया हूं, जहां पे आपको सारा प्रैक्टिस सेट एक जगह मिल जाएगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अपने WhatsApp GROUP का एक लिंक डाल दिया हूं, जहां पे आप जुड़ करके और जो भी अपडेट्स होंगे diploma in chemical engineering से रिलेटेड, अगर आप बीएससी chemistry से हैं तो भी आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। वहाँ पे आपको सारा जॉब नो-, जॉब नोटिफिकेशंस, सारा अपडेट्स वहाँ पे मिलता रहेगा। तो बिना समय गवाते हुए चलते हैं अपने पहले क्वेश्चंस की तरफ। और इसका तो चर्चा मैं आप अपने हर वीडियो में किया हूँ, इसलिए यहाँ पे अभी ज़्यादा बातें करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सब वीडियो देख रहे हैं तो फिर आपको पता ही होगा सिलेबस के बारे में और क्या क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। उसके बाद चलते हैं पहले क्वेश्चंस की तरफ। हाँ, और इस वीडियो में मैं पहले पार्ट टू जो आपकी से-, आपका सेवेंटी मार्क्स का रहेगा उसको मैं लेकर के आया हूँ। उसके बाद पार्ट वन जो आपका थर्टी मार्क्स नॉन टेक्निकल आएंगे उसको लेकर के आया हूँ, ठीक है। तो चलते हैं पहले वेटेज वाले क्वेश्चंस की तरफ जो सत्तर मार्क्स का आने वाला है। तो क्वेश्चन है tetrabromoethane on heating with zinc gives. अगर टेट्राब्रोमोइथेन को जिंक के साथ गर्म किया जाएगा तो क्या बनेगा? Option A ethyl bromide, option B ethane, option C ethene और ऑप्शन डी इथाइन। तो इसका आंसर आपको लगाना है। इसका आंसर मैं बता दूं, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, इथाइन बनेगा। अब जरा सा नज़र देते हैं इसके रिएक्शंस के तरफ, ठीक है। इसका राइट आंसर तो आपने देख लिया, इथाइन है। अब ये देखिए, ये है, ठीक है, इथाइन बन रहा है, ठीक है। तो ये इसका रिएक्शन है, ओके। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा the treatment of benzene with isobutane butene in the presence of sulphuric acid gives. अब आपको बताना है कि जब बेंजीन का ट्रीटमेंट किया जाता है आइसोब्यूटीन के साथ सल्फ्यूरिक एसिड के प्रेजेंस में, तब क्या बनता है? Option A isobutyl benzene, option B tert butyl benzene, N butyl benzene और नो रिएक्शन। तो इसका आपको आंसर लगाना है।
जैसे जैसे प्रैक्टिस सेट का नंबर्स बढ़ रहा है वैसे वैसे मैं क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा सा, सारे क्वेश्चंस का तो मैं ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं ले ला करके आ सकता, क्योंकि प्रैक्टिस सेट कोई भी हो उसमें से 40% क्वेश्चन इजी डाला जाता है जिस जो कि सबसे बन जाए, है ना। तो इसका आंसर आपको बताना है। इसका आंसर मैं आपको बता दूं, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। इसका राइट आंसर है option B, okay, tert butyl benzene. Okay, अब जरा नज़र देते हैं इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ। ये देख लीजिए, benzene on reaction with isobutane in the presence of sulphuric acid gives tert butyl benzene as a product. The reaction here the reactant undergoes an, अब देखिए इसका जो रिएक्टेंट होता है वो electrophilic aromatic substitution reaction follow करता है, ठीक है। और हो सकता है आपको किसी क्वेश्चन में ये भी पूछ दे, ठीक है, कि जब ये बेंजीन का रिएक्शन जब आइसोब्यूटीन से होता है तो वो किस टाइप का रिएक्शन का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो वहाँ पे आपको इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन लगाना पड़ेगा। एक्सप्लेनेशन में एक क्वेश्चन छुपा होता है, ठीक है। और टर्ट ब्यूटाइल को ही क्यूमीन बोलते हैं, ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन है। आपसे पूछा जा सकता है क्यूमीन का केमिकल नेम क्या है, तो टर्ट ब्यूटाइल, ओके। उसके बाद the intermediate tertiary carbonation forms react with benzene gives cumene as the final product. Cumene बोले तो tert butyl, okay, tert butyl benzene, ठीक है। तो इस तरह से अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा the order of bond length of ethane, ethene and acetylene and benzene. अब आपको बताना है इस चारों में से बॉन्ड लेंथ जो होगा उसका करेक्ट ऑर्डर क्या होगा, तो इसका आपको बताना है। तो इसका आंसर मैं बता देता हूं, इसका आंसर तो है सी, लेकिन अब कैसे है, मतलब एक का सबसे ज़्यादा, मतलब इथेन का जो है सबसे ज़्यादा, उसके बाद बेंजीन का बॉन्ड, बॉन्ड लेंथ, उसके बाद इथीन का, और, और सबसे कम, और उसके बाद सबसे लास्ट में एसिटिलीन का, है ना। अब देखिए, ये देखिए बॉन्ड लेंथ के बारे में कुछ कंसेप्ट्स मैं लेकर के आया हूँ। ये तो इसका हो गया आंसर। एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। The bond length in alkanes is more than that of alkene. Bond length जो होता है एल्केन्स का एल्कीन से ज़्यादा होता है। Alkene features one sigma bond. अब देखिए एल्कीन में क्या होता है, एक सिग्मा बॉन्ड होता है और एक पाई बॉन्ड होता है, ठीक है। Although benzene indicates one sigma and one pi bond, और बेंजीन में जो होता है एक सिग्मा और एक पाई होता है। तो इसी तरह से इसका जो राइट आंसर है वो ये है, इथेन का सबसे ज़्यादा, बेंजीन का, उसके बाद इथीन का, फिर लास्ट में एसिटिलीन का, ठीक है। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एल्कीन में जो है एक सिग्मा बॉन्ड होता है और एक पाई बॉन्ड होता है। ये सब भी क्वेश्चंस आपको पूछा जा सकता है, ठीक है, क्योंकि आपके सिलेबस में एल्केन, एल्कीन, एल्काइन से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, which of the following plays an important role in the sulphonation of benzene. अब बताना है आपको बेंजीन के सल्फोनेशन में कौन सा जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Option A S O two, option B S O three H plus, ये इस तरह से लिखा हुआ है एस ओ थ्री और एच प्लस, और उसी तरह से एस ओ थ्री और S O three H minus, ठीक है। तो ये इस तरह से लिखा हुआ है एस ओ थ्री और एच माइनस चार्ज है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी। ओके, अब चलते हैं। अब देखिए इसका एक्सप्लेनेशन एक बार आप लोग थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा सल्फोनेशन ऑफ बेंजीन के बारे में। और ये जो एग्जांपल है सल्फोनेशन ऑफ बेंजीन वो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है, ये आपको ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसको एक बार आप लोग पढ़ लीजिएगा क्योंकि एक्सप्लेनेशन में भी कोई कोई क्वेश्चन छुपा होता है, वहाँ पे कुछ कंसेप्ट्स होते हैं। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है the halide component used in Friedel Craft reaction is. अब आपको बताना है बेंजीन का, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, उसमें आपको बताना है कि उसमें कौन सा हेलाइड कंपोनेंट यूज किया जाता है, क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन, क्लोरोइथेन या आइसोप्रोपाइल क्लोराइड। तो पहले मैं आपको जरा सा दिखा दूं फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन क्या है। तो यही है फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, ओके, ठीक है। और ये देख लीजिए इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी जो था आइसोप्रोपाइल क्लोराइड, वो इसका राइट आंसर है। एक्सप्लेनेशन आप लोग थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। Friedel Craft reaction forms carbocations in the presence of chlorobenzene, bromobenzene, chloroethane, etc. Okay, अब देखिए the lone pair of electron present on the halogen are delocalized with pi bond to attain double bond character, hence isopropyl butyl chloride And can be used as halide component for Friedel Craft reaction. ठीक है, तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है the reactant used in Friedel Craft alkylation are. अब आपको बताना है फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन में कौन सा रिएक्टेंट यूज किया जाता है। तो इसका ऑप्शन आप लोग देख लीजिए और इसका आंसर लगाइए अगर जानते हैं तो। ठीक है, तो मैं थोड़ा सा अगले स्लाइड पे चलता हूं, तब तक ये देख लीजिए, यही है फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन रिएक्शन और ये आप देख ही रहे हैं, इधर है प्रोडक्ट और यही है रिएक्टेंट। ठीक है, ये है आपका रिएक्टेंट और ये है आपका प्रोडक्ट। तो वही कह रहा है फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन में ये क्या यूज किया जाता है रिएक्टेंट में। तो ये तो आप देख रहे हैं बेंजीन है और ये मिथाइल क्लोराइड है। ठीक है, मतलब सी सिक्स, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, सी सिक्स एच सिक्स और C S three C L. ठीक है, बेंजीन और मिथाइल क्लोराइड जो है फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन में एज ए रिएक्टेंट यूज किया जाता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी। ओके, उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, which type of hydrocarbon has ring structure containing alternate double bond. अब आपको बताना है किसमें जो है सो डबल बॉन्ड अल्टरनेट होता है, एल्केन में, एल्कीन में, एल्काइन में या एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन में। तो हम आपको बहुत वीडियो में चर्चा कर चुके हैं बेंजीन का, ठीक है, कि एक के बाद इसमें है, फिर इसमें नहीं, एक के बाद एक डबल बॉन्ड जो है वो एरोमेट, ये बेंजीन में हम आपको बता गए हैं बहुत सारे वीडियो में, अप, लगभग अपने चारों वीडियो में बताए हैं। तो ये जो है एरोमेटिक कंपाउंड है, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी। ओके, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है hydrocarbon containing following bond is most reactive. मतलब कोई कार्बन है जिसमें सिंगल बॉन्ड है, कोई कार्बन है जिसमें डबल बॉन्ड है और कोई कार्बन है जिसमें ट्रिपल बॉन्ड है। तो अब आपको बताना है कि कौन सा हाइड्रोकार्बन जो है वो ज़्यादा रिएक्टिव होगा। अब आपके दिमाग में क्लिक करना चाहिए कि डब सिंगल बॉन्ड वाला वो क्या होता है, एल्केन। एक बार रिमाइंड करवा देता हूँ। इसी तरह से डबल बॉन्ड वाला क्या होना चाहिए, एल्कीन, और ट्रिपल बॉन्ड वाला क्या होना चाहिए, एल्काइन। तो अब आपको इसको इसी तरह से भी क्वेश्चन घुमा के पूछ सकता है कि कौन सा ज़्यादा रिएक्टिव होगा। ऑप्शन दे देगा एल्केन, एल्कीन और एल्काइन। तो वहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है, चाहे वो कार्बन के फॉर्म में रहे या एल्केन इस तरह से लिखा रहे, तो उसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ये एल्काइन, ठीक है, ये इसके बीच में जो है सो वो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा बिकॉज ऑफ एसपी हाइब्रिडाइजेशन, क्योंकि इसका हाइब्रिडाइजेशन जो होता है वो होता है एसपी, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे इसका राइट आंसर ये है। क्यों? और आपसे ये भी पूछा जा सकता है कभी-कभी कि alkyne is most reactive because its hybridization is, option दे देगा आपको एसपी, ऑप्शन दे देगा एसपी टू, ऑप्शन दे देगा एसपी थ्री। तो इस तरह से आपको वहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन का भी कंसेप्ट वहाँ पे आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है which of the following colour allows you to identify a foam fire extinguisher. अब आपको बताना है कि किस कलर से आप समझ जाएंगे, उस पर बेंड लगा होता है उसको आप समझ जाएंगे कि फोम टाइप का एक्सटिंग्विशर है। और ये हम आपको क्वेश्चन बता दें, यहाँ पे आपको मैं पिक्चर के माध्यम से बताऊंगा और मैं बता दूं कि ये क्वेश्चन आपको काफ़ी शानदार है। ये जरा सा अगले स्लाइड पे चलते हैं। यहाँ से आप जो देख रहे हैं ये पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पांच जो सिलेंडर रखा हुआ है फायर एक्सटिंग्विशर का, ये पांचों क्वेश्चंस है। फोम वाले का जो कलर होता है, जिस पे फोम टाइप का वो एक्सटिंग्विशर होता है, उसमें ये क्रीम कलर का जो है बेंड लगा होता है, और जो ब्लैक होता है वो सी ओ टू टाइप का होता है, और वेट केमिकल वाले का येलो होता है, और वाटर टाइप का रेड होता है, और पाउडर वाले का डीसीपी पाउडर वाले का ब्लू बैंड होता है। तो ये अपने आप में ये पांचों क्वेश्चंस हैं, इसलिए ये आप अच्छे से देख लीजिए, आपको यहाँ से क्वेश्चन आने ही आने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा, ये फोम टाइप का कह रहा है, राइट आंसर यहाँ पे है क्रीम वाला, ठीक है। अब बाकी सबके बारे में तो मैं आपको बता दिया हूँ। उसके बाद चलते हैं, अगला क्वेश्चन है which of the following is correct when comes to the fire extinguisher you should avoid while fire fighting a fire on confined space. अब कह रहा है कन्फाइंड स्पेस में जब आप जाएंगे तो किस टाइप का एक्सटिंग्विशर को आपको अवॉइड करना है, उस टाइप के एक्सटिंग्विशर को आपको यूज नहीं करना है। तो इसका आंसर आप लोग लगा लीजिए। इसका आंसर आप एक बार वीडियो को पॉज करके एक, एक बार इसका आंसर लगा लीजिए, मैं इसका आंसर बता देता हूँ। देखिए कंसेप्ट याद रखिएगा, the main fire extinguisher to avoid when confined space are CO2 and dry powder extinguisher. CO2 और ड्राई पाउडर एक्सटिंग्विशर को आपको अवॉइड करना है जब आप कन्फाइंड स्पेस में वर्क होता हो, ठीक है। जहाँ पे कन्फाइंड स्पेस में वर्क होता हो वहाँ पे ये दोनों CO2 टाइप और ड्राई पाउडर एक्सटिंग्विशर जो है अवॉइड करना है, ओके।
उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, while you are using a fire extinguisher containing to carbon dioxide, what happens to the nozzle? अगर आप कार्बन डाइऑक्साइड वाला एक्सटिंग्विशर यूज करते हैं तो उसका नोजल क्या होता है? It becomes extremely hot, it becomes warm, it becomes slightly cold, it becomes extremely cold. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। जब आप सी ओ टू टाइप का एक्सटिंग्विशर यूज करेंगे तो उसका नोजल जो होता है वो बहुत ज़्यादा कोल्ड हो जाता है। ओके, उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, the fire assembly point can be best described as. Fire assembly point जो होता है वो क्या होता है? Where fire extinguisher are stored, जहाँ पे फायर एक्सटिंग्विशर स्टोर हुआ होता है उसको बोलते हैं असेंबली पॉइंट। या an area that has risk for fire to occur, जिस एरिया में आग लगने का रिस्क होता है उस एरिया को बोलते हैं असेंबली पॉइंट। या an area where you are required to assemble in the event of fire. और option D, an area you are required to avoid in the event of fire. तो इसका जो राइट आंसर है वो मैं आपको बता दूं, इसका जो राइट आंसर है वो है option C, an area where you, you are required to assemble in the event of fire. जब कहीं आग लगती है तो जहां पे सब। अब देखिए थर्टीन नंबर क्वेश्चंस हैं, where should you go if you hear the fire alarm. अगर आप फायर अलार्म सुनते हैं तो आपको कहाँ जाना चाहिए? इसका ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। इसका आंसर मैं बता देता हूँ। इसका आंसर जो है to the fire assembly point. अगर आप फायर अलार्म सुनते हैं तो आपको असेंबली पॉइंट पे सबसे पहले चले जाना है। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, fire extinguisher that contain dash have red band located above the above them. अब देखिए इसका हम आपको अभी पिछले स्लाइड में, दो तीन पिछले स्लाइड में बताए थे पिक्चर के माध्यम से। अभी आप अपना माइंड टेस्ट कीजिए कि रेड बैंड वाला जो था वो कौन सा टाइप का था। अभी जस्ट आप देखें, कार्बन डाइऑक्साइड वाला, वाटर वाला, फोम वाला या वेट केमिकल वाला। तो मैं आपको बता दूं इसका जो राइट आंसर है वो है वाटर वाला। ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, when fighting and an electrical fire which of the following should not be used. अगर आप इलेक्ट्रिकल फायर को फाइट करते हैं तो किस टाइप का एक्सटिंग्विशर यूज नहीं किया जाएगा?
Option A water fire extinguisher, foam fire extinguisher और dry dry powder fire extinguisher. Neither A nor B used, मतलब ए और बी वाटर टाइप और फोम टाइप दोनों जो है यूज नहीं किया जाएगा। ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है wet chemical fire extinguisher were specially designed in order to tackle. Wet chemical fire वाला जो है वो किस टाइप का फायर के लिए वो स्पेसिफिक किया गया है? Class A, class B, class D, class F. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option D, class F fire. Okay, उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है wood, plastic and paper are which of the following. अब आपको बहुत पहले से हम इस सब का चर्चा कर चुके हैं। जो वुड सॉलिड वेस्टेज होते हैं उससे जो आग लगती है उसको बोलते हैं क्लास ए फायर, और उस इस मटेरियल को बोलेंगे क्लास ए मटेरियल। ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है what do the word spontaneous combustion means. अब स्पॉन्टेनियस कंबशन का क्या मतलब होता है? तो इस ऑप्शन को एक बार आप लोग पढ़िए, फिर मैं इसका आंसर बताता हूँ। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option D, the substance can catch fire by itself without an external source of ignition. ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है the lowest temperature at which heat from the combustion of burning vapour is capable of producing vapour to enable combustion but not sustaining. ठीक है, मतलब इतना वेपर जनरेट होता है कि उसमें आग तो पकड़ लेता है बट कंटिन्यू नहीं जलता है, तो उसको बोलते हैं हम लोग फ्लैश पॉइंट। जब कंटिन्यू जलने लगता है तो फायर पॉइंट हो जाता है इसी में, बट सस्टेनेबल अगर होगा तो वो हो जाएगा फायर पॉइंट। ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है in mixture of flammable vapour and air if there is too much vapour and not enough air to support combustion we says the mixture is, उसको क्या बोल देंगे? तो इसका आंसर आप लोग लगाइए, फिर मैं इसका आंसर बताता हूं। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए टू रिच। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है fire hoses shall have length of at least ten metre but not more than that in machinery spaces. Machinery space से कितना दूर नहीं होना चाहिए?
तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए 15 मीटर। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन के तरफ। The term Chemtrec stands for, Chemtrec का क्या मतलब हुआ? Option A chemical transportation emergency system, chemical training centre, chemical treatment centre, chemical toxicity recovery centre. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option A chemical transportation emergency centre. उसके बाद अगला क्वेश्चन है the term teratogenic effect with reference to exposure to the hazardous chemical mean. Option A effect on genes, effect on unborn child, effect on rate of cell mutation in the body, effect of development of the children. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B effect on the unborn child. ठीक है, उसके बाद चलता, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। In India MSDS has been mandated under which law? India में जो है M N D, M S D S मतलब मटेरियल सेफ्टी डाटा सेट जो है किस लॉ के अंतर्गत मैंडेटेड हुआ है? तो इसका आप लोग आंसर बताइए, फिर मैं इसका आंसर बता देता हूँ। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option A the manufacture storage and import of hazardous chemical rules 1989। ठीक है, ये इसका राइट आंसर है। उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है in which form C four explosive are appeared. किस फॉर्म में जो है सी फोर एक्सप्लोसिव रहता है, ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है स्मेल्स लाइक मोटर ऑयल, वो मोटर ऑयल की तरह स्मेल करता है। ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which explosive corrodes most metal, कौन सा एक्सप्लोसिव जो है मेटल को सबसे ज़्यादा कोरोड करता है? तो इसका ऑप्शन आप लोग एक बार मन ही मन पढ़ लीजिए और इसका आंसर लगाइए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C H M T D. अब आपके मन में आ रहा होगा एच एम टी डी क्या है, तो एच एम टी डी के बारे में देख लीजिए। हेक्सामेथिलीन ट्राइपरऑक्साइड डायमीन इसका फुल फॉर्म होता है। Is impressive explosive which corrodes most of the metal because of the property of extremely sensitive heat, shock and friction also. Okay, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कंबसन इज ए, कंबसन किस टाइप का रिएक्शन है? केमिकल प्रोसेस, किस टाइप का प्रोसेस है? Chemical process, physical process, both of the process और नन ऑफ दिस। तो इसका जो राइट आंसर है आपको तो पता है कंबसन जो है केमिकल प्रोसेस है। और आपको बता देना चाहता हूँ कि थोड़ा सा आप लोग केमिकल और फिजिकल दोनों प्रोसेस को एक बार आप देख लीजिए, इसका एग्जाम्पल देख लीजिए। हो सकता है आपको कुछ भी पूछ दे इसमें से, जैसे पूछ देगा कि डाइजेशन जो हमारा खाना पचता है वो किस टाइप का प्रोसेस है, तो केमिकल प्रोसेस है, ठीक है। ज-, जंग लगना, ये जो जंग लगता है वो किस टाइप का प्रोसेस है, तो केमिकल प्रोसेस है। देखिए केमिकल चेंज क्या होता है, a chemical reaction forms new product. इसमें क्या होता है कि न्यू प्रोडक्ट फॉर्म होता है। और फिजिकल चेंज में क्या होता है, matter changes form but not chemical identity. जैसे ये देखिए, बर्फ जो है वो पानी बन गया। अब इसी तरह से बॉइलिंग करते हैं तो बॉइलिंग करते हैं तो क्या होता है, लिक्विड जो है सो वेपर में कन्वर्ट होता है, मतलब यहाँ पे फिजिकल चेंज होता है, ठीक है, लेकिन केमिकल आइडेंटिटी अभी भी है। तो इसी तरह से बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है dash is necessary for combustion. Combustion के लिए क्या जरूरी है, तो इसका आंसर आप लोग लगाइए। इसका आंसर मैं बता दूं, इसका राइट आंसर है बोथ ए और बी, हवा और ऑक्सीजन, ठीक है। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है the substance which have very low ignition temperature and can easily catch fire with a flame called. अब देखिए, जो इजिली, अ, कैच कर लेता है फायर, ठीक है, और जिसका इग्निशन टेम्परेचर लो है, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं इनफ्लेमेबल सब्सटेंस। अब देखिए, अब आप इनफ्लेमेबल और नॉन फ्लेमेबल में कंफ्यूज नहीं करिएगा, दोनों अलग है, ठीक है। इनफ्लेमेबल मतलब भी जलने वाला ही होता है, ठीक है, ज्वलनशील ही होता है। तो अब देखिए यहाँ पर ये देख लीजिए, एक मैं लेकर के आया हूँ, flammable and inflammable both meaning are easily ignited. Flammable और इनफ्लेमेबल दोनों का सेम, सेम मीनिंग है, ठीक है। White non flammable means not easily set on fire, और नॉन फ्लेमेबल मतलब वो जल्दी उसमें आग नहीं पकड़ता है, ठीक है। तो flammable and inflammable these are two words of the same meaning, दोनों का सेम मीनिंग है। They are synonyms, okay, they are उसका क्या है, एक दूसरे का साइनोनिम्स है। Technically non flammable means incapable of fire, ठीक है। तो इसलिए आपको इनफ्लेमेबल और नॉन फ्लेमेबल में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो जिसमें आग पकड़ लेता है उसको बोलते हैं इनफ्लेमेबल सब्सटेंस, ठीक है। अब तो इसी तरह से एक ये क्वेश्चन बताना है, which of the following is example of inflammable substance. इसमें से कौन सा जो है सो इनफ्लेमेबल सब्सटेंस का एग्जाम्पल है, तो इसका आंसर जो है वो ऑप्शन डी सब है।
उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है which of the following is not a thermoplastic matter example. अब इसमें से कौन सा जो है सो थर्मोप्लास्टिक का एग्जाम्पल नहीं है? पॉलीविनाइल क्लोराइड, एपॉक्सी, पॉलिस्टर और नाइलॉन। तो इसका जो राइट आंसर यहाँ पे है वो ऑप्शन बी, ये इपॉक्सी जो है ये थर्मोसेटिंग का एग्जाम्पल है, बाकी ये सब जो आप देख रहे हैं ये थर्मोप्लास्टिक है। ओके, ये देख लीजिए, epoxy is not an thermoplastic material, thermoplastic material includes बाकी ये सब जो है, ठीक है। Which of the following is not a stage of addition polymerization, और इसमें बताना है आपको एडिशन पॉलीमराइजेशन का इसमें से कौन सा स्टेज नहीं है, इनिशिएशन, प्रोपगेशन, रिक्रिस्टलाइजेशन और टर्मिनेशन। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी। आपको मैं बता दूं एडिशन पॉलीमराइजेशन का ये तीनों स्टेज है, इनिशिएशन, प्रोपगेशन और टर्मिनेशन, तीन स्टेज है उसका, ठीक है। और ये रिक्रिस्टलाइजेशन उसका स्टेज नहीं है, ठीक है। ये देख लीजिए, The addition polymerization process used to join similar monomers together in order to form long chain. It is also known as chain reaction polymerization. Initiation, propagation and termination are all the part of additional polymerization process. Okay. उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Terylene. Terylene is a condensation polymer formed through the combination of ethylene glycol and, अब देखिए टेरिलीन यानी कि जिसको कि डेक्रोन भी बोलते हैं, वो इथिलीन ग्लाइकोल और किसके कॉम्बिनेशन से बनता है? Option A benzoic acid, option B phthalic acid, option C dimethyl terephthalate और ऑप्शन डी सैलिसिलिक एसिड। तो इसका आंसर जो है वो है डाइमिथाइल टेरेफ्थलेट, ठीक है। ये देख लीजिए, इथाइल अल्कोहल और टेरेफ्थैलिक एसिड दोनों का मिलने से ये टेरिलीन बनता है, ठीक है। Terylene is a condensation polymer form monomer ethylene glycol and terephthalic acid और टेरेफ्थैलिक एसिड। ओके, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है Teflon and neoprene are example of. Teflon और नियोप्रीन जो है किसका एग्जाम्पल है? कोपोलीमर का, होमोपोलीमर का, homopolymer and monopolymer, condensation polymer. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी होमोपोलीमर, ठीक है। ये देख लीजिए अब कौन किसका है, तो Teflon is a homopolymer of of tetrafluoroethylene और neoprene is homopolymer of chloroprene, ठीक है। तो ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन है, आपसे पूछ देगा कि नियोप्रीन जो है किसका मोनोमर है, तो क्लोरोप्रीन का। ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन है।
उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है the synthetic polymer prepared by using caprolactam is known as. तो जो कैप्रोलेक्टम से जो सिंथेटिक polymer बनाया जाता है उसको क्या बोलते हैं? Option A nylon six, option B terylene, option C Teflon और ऑप्शन डी नाइलॉन सिक्स सिक्स। तो इसका जो राइट आंसर है वो है नाइलॉन सिक्स। ठीक है, अब ये जरा सा आप आंसर देख लीजिए, ये देख लीजिए कैप्रोलेक्टम, कैप्रोलेक्टम से जो बनता है वो बनता है नाइलॉन सिक्स। ठीक है, कैप्रोलेक्टम से जो बनता है वो बनता है नाइलॉन सिक्स। ओके, उसके बाद अगला क्वेश्चन है Orlon is an polymer of. Orlon किसका polymer है? स्टायरीन का या टेट्राफ्लोरोइथिलीन का, विनाइल क्लोराइड का या एक्रिली, एक्रिलोनाइट्राइल का? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी एक्रिलोनाइट्राइल का। और ओरलोन का एक बार आप देख लीजिए रिएक्शन, एक्रिलोनाइट्राइल का जब पॉलीमराइजेशन किया जाता है तब जा कर के ओरलोन बनता है और ओरलोन को पोली एक्रिलोनाइट्राइल भी बोलते हैं। तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, आपको पूछ देगा कि ओरलोन किससे बनता है, तो एक्रिलोनाइट्राइल से। <clears throat> या फिर आपसे पूछ देगा कि ओरलोन का क्या है केमिकल नेम, तो पोली एक्रिलोनाइट्राइल। ठीक है, या फिर पूछ देगा कि एक्रिलोनाइट्राइल का पॉलीमराइजेशन करते हैं तो क्या बनता है, ओरलोन। तो इस तरह से क्वेश्चन अक्सर आता है एग्जाम में। ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन के तरफ। The commercial name of polyacrylonitrile is, को पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल का कमर्शियल नेम क्या है? तो अभी आपको हम पिछले स्लाइड में बताएँ, बताइए। इसका राइट आंसर है ओरलोन। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The kinetic energy of a gas molecule is zero at. Kinetic energy है गैस मॉलिक्यूल का जीरो होता है किस टेम्परेचर पे? जीरो डिग्री सेल्सियस पे, दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पे, या माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री केल्विन पे और माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पे। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। ओके, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है propagation of sound waves in air is an example of. Air में जो है साउंड का जो प्रोपगेशन होता है ये किस टाइप का एग्जाम्पल है? आइसोथर्मल, आइसोथर्मल प्रोसेस का, आइसोमेट्रिक प्रोसेस का, एडियाबेटिक प्रोसेस का या नन ऑफ दिस। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C adiabatic process. Okay, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। If saturated water vapour compressed adiabatically, अगर कंप्रेस्ड, अगर सैचुरेटेड वाटर वेपर को एडियाबेटिकली कंप्रेस कर, किया जाएगा तो क्या होगा? It's remain saturated, it becomes super saturated, it becomes super saturated. अच्छा, दोनों ऑप्शन सेम हो गया ना, इट बिकम्स सब कूल्ड। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपको बताना है।
सैचुरेटेड वाटर वेपर, वेपर को जब एडियाबेटिकली, अ, कंप्रेस किया जाएगा तो इट रिमेन सैचुरेटेड। इसका जो राइट आंसर है वो ए है, वो सैचुरेटेड ही रहेगा। ओके, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Melting of ice is an example of, बर्फ का पिघलना किस टाइप का प्रोसेस है? Option A isothermal process, option B adiabatic process, isometric process, none of this. तो इसका आंसर आपको बताना है। इसका आंसर जो है वो है ऑप्शन ए आइसोथर्मल प्रोसेस। ठीक है, उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The equation P V equal to N R T जो कि आइडियल गैस इक्वेशन है, उसका कंडीशन, फेवरेबल कंडीशन क्या है? या फिर आपको पूछ देगा the favourable condition of ideal gas equation. तो इसका पहला option high temperature high pressure, high temperature low pressure, low temperature low pressure, low temperature high pressure. तो आइडियल गैस इक्वेशन का जो फेवरेबल कंडीशन होते हैं वो होता है option B high temperature and low pressure, option B. ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है reduced pressure of gas is the ratio of. Reduced pressure gas का किसका किसका रेशियो है? Option A its pressure, pressure to critical pressure, critical pressure to its pressure, its pressure to pseudo critical pressure, none of this. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option A its pressure to the critical pressure. उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये जो आप पढ़े होंगे phase rule, number of component C, phase P and degree of freedom F are related by Gibbs phase rule. Phase rule के अकॉर्डिंग इस किस तरह से एक दूसरे से रिलेटेड है, तो इसका आंसर आपको बताना है। मैं इसका आंसर डायरेक्ट बताऊंगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C, P plus F equal to C plus two. अब, अब जैसे इसको इधर कर दिया तो माइनस में लिख दिया है, ठीक है। P plus F equal to C plus two Gibbs phase rule है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है a balloon lifting in air follows the. एक बैलून जो है सो हवा में उड़ता है, यह किसका एग्जाम्पल है? कौन सा रूल फॉलो करता है? Law of gravitation, Archimedes principle, principle of buoyancy, all of this. तो इसका जो राइट आंसर है वो है आर्किमिडीज प्रिंसिपल। ओके, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है a hot wire anemometer is used for the measurement of. Hot wire anemometer जो है सो किसको मेजरमेंट करने के लिए किया जाता है? Pressure of gases, velocity of gases, viscosity of gases, viscosity of the liquid. तो इसका जो राइट आंसर है हॉट वायर एनोमीटर जो मेजर करता है वो option B velocity of the gases. उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है pressure coefficient is the ratio of pressure force to the dash force. Pressure coefficient किसका किसका रेशियो है? तो प्रेशर फोर्स और इनर्शियल फोर्स का रेशियो है।
अगला क्वेश्चन है, a centrifugal pump is called turbine pump if it is having a turbine type impeller, vane diffusion casing, rotating fan vane, rotating vane, ये मिस, टाइपिंग मिस्टेक है, रोटेटिंग वेंड केसिंग, ठीक है, और नन ऑफ दिस। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B, vane diffusion casing होता है, उसको बोलते हैं टरबाइन पंप। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, CP by CV is termed as, CP by CV को क्या बोलते हैं? Adiabatic constant, Mach number, Weber number, Prandtl number. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option A, adiabatic constant. Okay, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, a gas, a gas signifies absence of density, can resist shearing action, is incompressible, is a supercritical vapor. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option D, is a supercritical vapour. Okay, अगला, अगला क्वेश्चन है, इस term in Bernoulli equation represent the dash of the fluid. Bernoulli equation में इस टर्म जो है सभी टर्म रिप्रेजेंट किया जाता है एनर्जी पर यूनिट मास में, एनर्जी पर यूनिट वेट में, फोर्स पर यूनिट मास में, नन ऑफ दिस। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B, energy per unit weight में। अगला क्वेश्चन है, pitot tube measure dash of the fluid. Pitot tube क्या मेजर करता है? Pressure, average flow rate, average velocity, point velocity. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, पॉइंट वेलोसिटी। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, falling factor is a dimensionless quantity, does not provide a safety factor for design, account for the additional resistance to shear flow, none of this. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C, accounts for the additional resistance to heat flow. Okay, उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Solid angle subtended by the finite surface at the radiating element is, is called view factor, called angle of vision, उसके बाद proportional to square root of the, spelling यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है, proportional to the square of the distance between surface expressed in term of radians. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B, angle of vision. Okay, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, which of is the most suitable for cold viscous feed. Cold viscous feed के लिए कौन सा जो है सो मोस्ट सुटेबल होगा? Forward feed, backward feed, mixed feed, parallel feed. तो इसका आंसर आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा option B, Backward feed. Okay, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है wavelength corresponding to the maximum energy is inversely proportional to the absolute temperature, this is called dash law. Stefan's law, Dalton's law, Wien's law, Kirchhoff's law. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C, Wien's law. Okay, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Basic law of heat conduction is, heat conduction का लॉ क्या है आपको बताना है। Option A Fourier's law, Newton's law, Stefan's law, first law of the thermodynamics. तो इसका जो राइट आंसर है वो है फूरियर्स लॉ कंडक्शन के लिए, है ना। उसके बाद आपको बताना है in solid heat transfer takes place by, solid में जो हीट का ट्रांसफर होता है कैसे होता है, कंडक्शन से, कन्वेक्शन से, रेडिएशन से, ऑल ऑफ दिस। सॉलिड में जो होता है वो कंडक्शन से होता है। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है the unit of diffusion coefficient is, diffusion coefficient का यूनिट इसमें से आपको बताना है कौन सा होगा। Metre square per second, metre per second, mole per metre square per second और नन ऑफ दिस। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option A metre square per second. अगला क्वेश्चन है which one of the following is used in gas absorption. Gas absorption में कौन सा यूज किया जाता है? Weighted wall tower, packed tower, perforated tray tower, all of this. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B packed tower. Okay, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है स्ट्रिपिंग इज ए, स्ट्रिपिंग जो है किस टाइप का प्रोसेस है? Isothermal process, exothermic process, endothermic process, autocatalytic process. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए आइसोथर्मल प्रोसेस। ठीक है, उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है an azeotropic distillation dash remains low. Azeotropic distillation में क्या लो होता है? Heat, volatility, relative volatility, none of this. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी रिलेटिव वॉलेटिलिटी। ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है the use of solvent for increasing the relative volatility is for. Solvent का यूज जो है सो किस टाइप के डिस्टिलेशन में किया जाता है रिलेटिव वॉलेटिलिटी को बढ़ाने के लिए? मल्टी कंपोनेंट डिस्टिलेशन में, रिएक्टिव डिस्टिलेशन में, एजोट्रोपिक डिस्टिलेशन में, एक्सट्रैक्टिव डिस्टिलेशन में। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी एक्सट्रैक्टिव डिस्टिलेशन में रिलेटिव वॉलेटिलिटी को बढ़ाने के लिए सॉल्वेंट को मिलाया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, at what feed condition slope of Q line is infinitive. किस फीड कंडीशन में स्लोप जो है सो फीड लाइन, फीड लाइन का स्लोप जो है इन्फिनेटिव होगा? तो इसका जो राइट आंसर है वो है सैचुरेटेड लिक्विड। ओके, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The point where the operating line and equilibrium line meets in distillation method is known as, क्या बोलते हैं उसको? Plait point, Q point, pinch point, none of this. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C pinch point. Okay, और उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, which of the following combination gives the highest conversion second order reaction. तो ये कौन सा रिएक्टर का कौन सा कॉम्बिनेशन होगा ये आपको बताना है। तो इसका मैं आंसर बता दूं, इसका जो राइट आंसर है वो है P F R followed by small C S T R followed by bigger C S T R. ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which volume will you define a swept volume. कौन सा वॉल्यूम को जो है सो स्वेप्ट वॉल्यूम बोलते हैं? Volume of air delivered by compressor, volume of air sucked by a compressor, clearance volume, none of this. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, जो जिस जितने एयर को सक करता है कंप्रेसर सक्शन में उसको बोलते हैं स्वेप्ट वॉल्यूम। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है, which compressor can supply more volume of air. कौन सा कंप्रेसर जो है सो ज़्यादा एयर जो है सो सप्लाई करता है? Single acting, double acting, none of this. तो डबल एक्टिंग ऑब्वियसली। अगला क्वेश्चन है, L by G ratio in cooling tower is the ratio of. L by G ratio जो है सो कूलिंग टावर में किसका किसका रेशियो होता है? Length and girth, water flow rate and air mass flow rate, air flow rate and water flow rate, length and temperature. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B, water flow rate and mass flow rate. Okay, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, the type of cooling tower with maximum heat from air to water is, उसको कौन सा टाइप का बोलते हैं? Natural draft, mechanical draft, both, none of this. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, मैकेनिकल ड्राफ्ट। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, mixture of steam and liquid water is called, dry steam, wet steam, saturated steam, none of this. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B, wet steam. Okay, और ये टेक्निकल क्वेश्चन का हमारा last question, GSA stand for, GSA का फुल फॉर्म क्या होता है? Job schedule act, job safety act, job safety analysis, none of this. तो इसका जो राइट आंसर है वो है जॉब सेफ्टी एनालिसिस। और जॉब सेफ्टी एनालिसिस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इसको एक बार आप लोग जरूर से जरूर पढ़ लीजिए। जॉब सेफ्टी एनालिसिस जीएसए, ठीक है, जॉब सेफ्टी एनालिसिस क्या है एक बार इसको वीडियो को पॉज करके जरूर से जरूर देख लीजिए।
ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए, अब यहाँ से आपका नॉन टेक्निकल क्वेश्चन शुरू होता है। अब आपको कॉपी कलम पे मैथमेटिक्स सॉल्व करना पड़ेगा, आंसर लगाना पड़ेगा। ठीक है, प्रैक्टिस सेट इतना मेहनत से हम आपके लिए क्वेश्चन कलेक्ट करते हैं, अगर आप उसको खुद से सॉल्व नहीं करेंगे तो आपको फ़ायदा नहीं होगा और प्रैक्टिस नहीं होगा। प्रैक्टिस सेट लाने का आपको यही एक बेनिफिट होगा कि जो क्वेश्चन आपके नज़र में आएगा, अगर वो क्वेश्चन आपसे नहीं बन रहा है तो उसके लिए आप कोई बुक देखेंगे तो क्या होगा, वो रिकॉल होगा और रिमाइंड होगा आपके ब्रेन में, तो वो इस तरह से आपका प्रैक्टिस बढ़ता रहेगा, तभी आप एग्जाम में अच्छा कर पाएंगे, कैलकुलेशन भी फास्ट होगा। तो इसका आपको बताना है, किसी संख्या का तीन गुना उस संख्या का तीन बट्टे पाँच से साठ अधिक है तो वह संख्या क्या होगा। मैथ मैथ है, इसको सॉल्व कीजिए आप, फिर मैं इसका हिंट्स दूंगा। तो इसका जब आप सॉल्व करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा, ये देखिए, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आपको आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। ठीक है, वह संख्या जो आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। वह सबसे छोटी संख्या जिसमें पाँच जोड़ने पर इतना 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 में से प्रत्येक से विभाजित हो जाती है, वह कौन सी संख्या है जिसमें पाँच जोड़ने पर इस सब संख्या से विभाजित हो जाएगा। इस टाइप के क्वेश्चन को आपको कैसे सॉल्व करना है, अगर आपसे नहीं बनता है तो इसका सॉल्यूशन जब आप देखेंगे तो उसको आपको आइडिया लग जाएगा। ठीक है, चलिए ये देखिए इसका सॉल्यूशन है। पहले उस क्या करना है, उस सब संख्या का एलसीएम निकाल लेना है और उसमें से पाँच को घटा देना है, वही संख्या हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन के तरफ। अगला क्वेश्चन है, एक संख्या का तीस प्रतिशत दूसरे संख्या के चालीस प्रतिशत के बराबर है, तो उन दोनों संख्याओं का योगफल पच्चीस प्रतिशत, संख्या के योगफल का पच्चीस प्रतिशत चार सौ बीस के बराबर है, तो दोनों संख्या में छोटा संख्या कौन सा है। तो इसको आपको सॉल्व करना है, परसेंटेज से है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आपको आएगा सेवन ट्वेंटी। दोनों मेथड से बना है, एक ट्रिक से भी बना है और आपको एक लॉन्ग प्रोसेस से भी बना है। ठीक है, लॉन्ग प्रोसेस से भी बना है। पहले संख्या को एक्स माना, दूसरी संख्या को वाई माना, फिर जैसा कंडीशन पहला करा था उसको आप सॉल्व करते करते आपको आंसर आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है, यदि कोई वस्तु नौ तीन सौ नब्बे रुपया में बेचा जाता है, दुकानदार को बीस प्रतिशत का लाभ होता है, तो उसका लागत क्या है। इसको आपको सॉल्व करना है। फिर मैं आपको इसका हिंट्स देता हूँ। ये देखिए इसका हिंट्स है। ठीक है, आप अपने जब जो आप सॉल्व किए उससे आप कंपेयर कर लीजिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, सात पाँच तेरह एक्स और नौ का औसत दस है तो एक्स का वैल्यू निकालिए। इसको आपको सॉल्व करना है।
खुद से सॉल्व आप लोग ज़रूर कीजिए, क्योंकि जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका वो रिवीजन होगा, ठीक है। वो आपका जैसे एवरेज से हो, प्रॉफिट एंड लॉस से हो, जब आप उसको खुद से सॉल्व करेंगे तो आपका जो भी फार्मूला वो सब है माइंड में रिकॉल होगा, तो आपको ताज़ा रहेगा दिमाग में। प्रैक्टिस सेट लाने का पर्पस बनाने का मतलब यही होता है। तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आपको आएगा 16। ये देखिए इस तरह से आप सॉल्व करेंगे। अगला क्वेश्चन रेशियो से है, A equal to two three by two by three B, B equal to इतना, और तो ए और सी आपको निकालना है। इसको आपको सॉल्व करना है। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपको आंसर वन इज टू टू आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, एक पिता की आयु उसके बेटे की आयु का अनुपात सात अनुपात तीन है, दोनों की आयु का गुणनफल इतना है, तो छः वर्ष के बाद उसकी आयु का अनुपात क्या होगा। सॉल्व कीजिए इसको। एज प्रॉब्लम, ये आपको रीजनिंग में भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो इसको आपको सॉल्व करना है। ये देखिए जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो इस तरह से आपका सॉल्यूशन होगा। सॉल्यूशन बहुत सिंपल और सरल है, हो सकता है इस यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, सात घंटे प्रतिदिन काम करते हुए ए अकेला किसी काम को छः दिन में करता है, बी अकेला किसी काम को आठ दिन में करता है, तो आठ घंटे प्रतिदिन करते हुए दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे। इसको सॉल्व करिए। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो कुछ इस तरह के का सॉल्यूशन होगा और उसका आंसर जो होगा वो पहला आंसर हो जाएगा, तीन दिन, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, एक धनराशि दो वर्ष पर बारह प्रतिशत वार्षिक ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज के दर से इतना रुपया हो जाता है, तो उसी दर पर दो वर्ष का साधारण ब्याज कितना होगा। सिंपल इंटरेस्ट से क्वेश्चंस है, इसको आप लोग सॉल्व करिए। इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो चौबीस सौ रुपया आपका आंसर आएगा। ये आपका सॉल्यू ये आपका सॉल्यूशन है एस आई सी आई से, ठीक है। कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट से आपको एग्जाम में आना है क्वेश्चन, तो एटलीस्ट उसका फार्मूला वगैरह भी आपका रि-, रिमाइंड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, आधार की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है, ऊंचाई बीस सेंटीमीटर है, तो उस लंबवृत्तीय बेलन का कुल सतह क्षेत्रफल, कुल सतह क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बोले तो total surface energy, sorry total surface area T S A, ये आपको निकालना है।
तो ये देखिए किसका है, बेलन का, मतलब क्या, सिलेंडर का। तो यहाँ पे आपको सिलेंडर का टोटल सरफेस एरिया का फार्मूला अगर आप भूल गए हैं तो फिर मैं हिंट्स दूंगा, वहाँ से आप रिकॉल कर लीजिएगा, क्योंकि आपको मेंसुरेशन से क्वेश्चन आने हैं, ठीक है। उसका टोटल सरफेस एरिया ये होता है two pi r into r plus h, बस फार्मूला पुटिंग आंसर गेटिंग। उसके बाद इसको सॉल्व करना है आपको, अलजेब्रा से है क्वेश्चन, इसको आपको सॉल्व करना है। इसको जब आप सॉल्व करेंगे, ये देखिए ये इसका आपको हिंट्स है। उम्मीद करते हैं कि हिंट्स में आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। सिंपल सॉल्यूशन है, इसको आप जस्ट एक बार देखेंगे आ जाएगा रिमाइंड। अगला क्वेश्चन है, किसी धनराशि पर पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से आठ वर्ष का साधारण ब्याज इतना है, तो पाँच वर्ष बाद उसी धनराशि पर उतनी ही ब्याज प्राप्त होती है, ब्याज की दर क्या है। ये देखिए इसको आप सॉल्यूशन है, ये सॉल्यूशन देख लीजिए और आप कैसे किए और कितना डिफरेंस आया वो आप देख लीजिए, अगर एग्जैक्ट लाए तो अच्छी बात है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, ये देखिए ली-, देख लीजिए एनालॉगी से, ये क्वेश्चन से आकृतियाँ, ये उत्तर आकृतियाँ, इसमें से कौन सा एक सीरीज फॉलो करता है ये आपको बताना है। इसका आंसर ये है, आप कैसे है तो ये देख लीजिए। प्रत्येक, प्रत्येक अगली आकृति में पहला त्रिभुज, पहला वाला जो त्रिभुज है 90 डिग्री राइट राइट साइड घूमता है और तीसरा वाला जो है लेफ्ट साइड घूमता है 90 डिग्री, और एस जो है सो पलट जाता है। ये इसका हिंट्स है, ठीक है। अब आपको बताना है निम्नलिखित शब्दों में एक तार्किक, तार्किक और अर्थपूर्ण क्रम व्यवस्थित करना है। अब आपको सही इसका सीक्वेंस क्या होगा ये आपको बताना है। तो इसका सही सीक्वेंस जो होगा वो ये होगा, पहले, पहले विद्यार्थी होगा, फिर शिक्षा ग्रहण करेगा, फिर उपाधि मिलेगा, फिर उसका इंटरव्यू होगा, फिर नौकरी होगा, फिर सेवानिवृत्ति होगा। तो इसका राइट आंसर एक चार छः तीन दो पाँच है ना। अगला क्वेश्चन है, एक कक्षा में सभी बत्तीस विद्यार्थी एक पंक्ति में उत्तर की ओर मुंह करके बैठे हुए हैं। अभिमुख मतलब उधर अंदर की तरफ मुंह करके। आकाश दाएं छोर से बारहवें स्थान पर है, जबकि प्रिया बाएं छोर से अठारहवें स्थान पर है, ठीक है। आकाश और प्रिया के बीच कितने लोग खड़े हैं? इसका आंसर है अब एक, दो लोग खड़े हैं, ठीक है। इसको आपको सॉल्व करना है सिलोलिज्म से। सभी पोस्ट कार्ड लिफाफे हैं, कोई भी लिफाफा कागज नहीं। ये देख लीजिए, इसका डायग्राम है, इसका आंसर चार है। चार है बोले तो केवल एक निष्कर्ष एक दो और तीन सब निकलता है, ठीक है। इसको आप सॉल्व करेंगे।
अगला क्वेश्चन है, अमित अपनी कक्षा में ऊपर से सातवें और नीचे से छब्बीसवें स्थान पर है, तो कक्षा में कितने छात्र हैं? बड़ी सिंपल इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो घबराना नहीं है, कुछ नहीं करना है, दोनों को सम करके घटा देना है, वही उसका एग्जैक्ट होता है। बहुत सिंपल है ये सब क्वेश्चन, आपको हिंट्स से ही क्लियर हो जाएगा। उसके बाद कोडिंग डिकोडिंग से ये क्वेश्चन है, इसको आप लोग सॉल्व करिएगा। इसको ये लिखा जाता है, इसको ये लिखा जाता है, तो उसी भाषा में इसको क्या लिखा जाएगा। तो दोनों को आप जब ट्रेंड ट्रैक पकड़िएगा तो आपको इस तरह से मिलेगा, तो उसका जो राइट आंसर है वो ये हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है, ये सीरीज को पूरा करना है, इसके जगह पे क्या होगा, इसको आपको सॉल्व करना है। वीडियो को पॉज करके, हम फास्ट चल रहे हैं क्योंकि इसका आपको जस्ट एक्सप्लेनेशन दिखाएंगे ना तो आप समझ जाओगे, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये आपका हिंट्स यहाँ से आप समझ जाएंगे। ठीक है, मैं डायरेक्ट उसका सॉल्यूशन लेकर के आया हूँ, इसलिए ज़्यादा इसमें वीडियो लंबा नहीं होगा, इसीलिए ये स्कीम लाए हैं। उसके बाद इसको आपको सॉल्व करना है, इस सीरीज़ के हिसाब से चलना है और आपको बताना है कि इसके जगह पे क्या होगा, इसको आपको बताना है। सॉल्व कीजिए इसको। रीजनिंग को जब आप सॉल्व, रीजनिंग मैथमेटिक्स ऐसा चीज़ है, जब उसको आप सॉल्व करते हैं तो एक तरह से ऐसे समझ लीजिए कि ब्रेन शार्प होगा, आपका कैलकुलेशन फास्ट होगा, फार्मूला रिमाइंड होगा और नए नए आइडियाज़ आएंगे। ठीक है, तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो इसका इस तरह से पहले फिर जब आप उसको जब एक में ट्रैक नहीं पकड़ाए तो फिर उसको ऊपर वाले करते करते एक ऊपर जाइएगा ना तो एक आपको ट्रैक मिलेगा, फिर धीरे धीरे नीचे उतरिए तो आंसर आपको मिल जाएगा। इसको आपको सॉल्व करना है। अर्जुन अपने घर से 40 मीटर दक्षिण की ओर चलता है, बाएं ओर मुड़ता है और फिर 55 मीटर चलता है, फिर वह बाएं ओर मुड़ता है और फिर 15 मीटर चलता है तथा वह फिर बाएं मुड़कर 55 मीटर चलता है, तो वह अपने घर से कितना किलोमीटर दूर है। इसको आपको सॉल्व करना है। इसका राइट आंसर मैं आपको बता दूं बी है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, चित्र में एक व्यक्ति की ओर संकेत करते हुए मनीषा ने कहा वह मेरी माता की एकमात्र पुत्री के पिता हैं, तो मनीषा उस व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है, इसका आपको बताना है। इसको आपको सॉल्व करना है, ब्लड रिलेशन से संबंधित है। इसका जो राइट आंसर है वो है पुत्री। ठीक है, आप लोग सॉल्व कर लीजिए इसको।
अब देखिए, तो इस तरह से आपका मैथ खत्म हुआ, रीजनिंग खत्म हुआ, और ये इंग्लिश है। इंग्लिश ज़्यादा मार्क्स का नहीं लाया हूँ, आठ मार्क्स का लाया हूँ। हर वीडियो में मैं आठ नौ क्वेश्चन इंग्लिश से डालता हूँ, ज़्यादा नहीं। अब देखिए, choose the correct one word substitution. Study of insect, study of insect उसको क्या बोलते हैं? राइट आंसर है इसका इटोमोलो-, इटोमोलॉजी, ठीक है। कीड़ों के अध्ययन को इटोमोलॉजी बोलते हैं, ठीक है। कीट का अध्ययन इटोमोलॉजी। बाकी ये सब भी एक बार आप लोग पढ़ लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है choose the correct meaning of the idioms. ये एक मुहावरा है, इसका अर्थ क्या होगा? टेक अवे वंस ब्रेथ, इसका राइट आंसर है वो है टेक बाय स्टॉर्म। ये देख लीजिए, टेक बाय स्टॉर्म मतलब उसका हिंदी होता है भौचक्का कर देना। अगला क्वेश्चन है फ्रेसियस, इसका आपको एंटोनिम, एंटोनिम बताना है, ठीक है, उल्टा इसका क्या होगा। तो फ्रेसियस जिसको आप हिंदी में बोल सकते हैं, जो खड़ूस टाइप का लोग होता है ना, उसको बोलते हैं फ्रेसियस। तो इसका जो राइट आंसर है वो है जेंटल, ये इसका उल्टा होगा, ठीक है। फ्रेसियस मतलब होता है वेरी अग्रेसिव एंड वायलेंट, और जेंटल तो उसका उल्टा होगा ही, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन, ये साइनोनिम्स बताना है आपको रिडीम का। रिडीम का साइनोनिम्स इसमें से क्या होगा ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर है वो, वो है रिकवर, ठीक है। उसके बाद आपको बताना है फिल द करेक्ट प्रीपोजिशन। अब आपको बताना है इसमें करेक्ट प्रीपोजिशन कौन सा होगा। He gives everyone dash in the class opportunity for practice. तो यहाँ पे इन जो है सो परफेक्ट होगा, लाइन जो हो जाएगा he gives everyone in the class opportunity for practice. अगला क्वेश्चन है करेक्ट एडजेक्टिव आपको इसमें फिल करना है। I have dash homework to do than my sister, तो आई हैव लेस यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। की पॉइंट है, एक बार आप देख लीजिए इसको। अब यहाँ पे कर प्रॉपर कंजक्शन इसमें कौन सा होगा इसमें फिल करना है। Austria is the famous for the beauty and its landscape dash the hospitality of its people. तो इसका राइट आंसर है वो डी है। उसका जो एग्जैक्ट लाइन हो जाएगा वो हो जाएगा Austria is famous for the beauty of its landscape and the hospitality of its people, ठीक है।
उस और उसके बाद आखिरी क्वेश्चन है, पास्ट टेंस में जो है सो रन का जो है सो पास्ट फॉर्म क्या होगा, वी टू पूछ रहा है, तो रन रैन रन ये होता है रैन, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हुआ। उम्मीद करते हैं कि आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट तो ज़रूर मिलेंगे हमारे सेट पे। और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर सब्सक्राइब किए तो दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिए, जिससे कि अब फिर इस अगले फिर उसके बाद आईओसीएल का एग्ज़ाम आने वाला, इसका वैकेंसी आने वाली है, तो फिर मैं आईओसीएल का भी प्रैक्टिस सेट लेकर के आऊँगा। और डिप्लोमा इन केमिकल इंजीनियरिंग वालों के लिए आप लोग को भी पता है कि कोई प्रैक्टिस सेट नहीं मिलता है और कोई अच्छा सा चैनल भी नहीं है जो आपको बेटर कंटेंट प्रोवाइड कर पाए। जो प्रॉब्लम हम लोग फेस किए हैं, मैं नहीं चाहता कि आप लोगों को भी फेस करना पड़े। हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोलेंगे, लेकिन आपको हमारे वीडियोस से कुछ ना कुछ बेनिफिट पॉजिटिव ही मिलेगा, ठीक है। तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करेंगे, जितना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारा फ़ायदा मिलेगा, उतना ज़्यादा हम मोटिवेट होंगे और आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ लेकर के आएंगे। क्योंकि आपके लिए हमारे कंटेंट को देख करके आप लोग समझ सकते हैं कि मोबाइल से इस इत, इतना मतलब काफ़ी समय लग जाता है एक वीडियो लाने में, इसलिए मैं दो तीन दिन का समय ले लेता हूँ। उसमें भी अगर सिर्फ बैठा रहूँ, सिर्फ वीडियो बनाना एक काम होता तो बड़ी बात नहीं था। जॉब करते हुए आपके लिए इतना कंटेंट लाना ये बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है कभी कभी, इसलिए वीडियो लाने में कभी कभी लेट हो जाता है। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आपके लिए और बेस्ट से बेस्ट कंटेंट लाता रहूं, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिए, क्योंकि आपका शेयर ही मुझे मोटिवेट करेगा आपके लिए बेस्ट कंटेंट लाने के लिए, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।